अस्सलाम वालेकुम हेलो बच्चों good morning to all of you and welcome to Shahid sir education point. तो कल आपका इवेलुएशन था तो wish you all the best. बहुत सारे बच्चों ने कमेंट किए थे, थैंक यू सर, हमारा पेपर अच्छा हुआ था, लेकिन बहुत सारे बच्चे परेशान थे। परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आगे जब आपका रिज़ल्ट आएगा तो तब आपको पता चलेगा। तो don't be panic. And my dear, one more thing that's very important, बहुत सारे कमेंट्स मिल रहे हैं सर कितने मार्क्स पास है, कितने मार्क्स पास है। भाई यार क्या है, कितना डिपेंडेंट रहते हो बेटा। तो सिंपल है, जब आप पेपर देते हो वहाँ पे ऊपर लिखा होता है कि मिनिमम मार्क्स कितने हैं, तो वही होते हैं, ठीक है। तो ज़्यादा डिपेंडेंट बनने की कोशिश मत करो, अपने आप को कॉम्पिटेंट बनाओ, ठीक है। तो छोटी छोटी प्रॉब्लम्स जो है, छोटी छोटी प्रॉब्लम्स है, आपको थोड़ा टेंशन होता है, तो don't be panic my dear, don't be panic and be relaxed my dear, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे जिनका लगता है कि हमारा स्कोर कम आया है, तो स्कोर से आपको क्या लेना है भाई, कॉम्पिटेंट बनो ना, मार्क्स के पीछे क्यों भागे हो। जिसके मार्क्स कम आते हैं तो कोई बात नहीं बेटा, आगे आप मेहनत करेंगे, आगे जब मेहनत करेंगे तो इंशाल्लाह जब आप कल एंट्रेंस एग्जामिनेशन दोगे तो मेन मोटिव जो आपको रखना है ना, वो ये है कि मुझ में कितनी कैपेबिलिटी है कि आगे जाके मुझे यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिलेगा या नहीं मिलेगा, वो टारगेट रखो, वो फोकस रखो। अगर आप मार्क्स के पीछे भाग गए, मगर मेरे मार्क्स कम है, मेरे मार्क्स वो है, this is not good my dear, this is totally wrong, this is totally wrong. Concepts को क्लियर करो, नॉलेज को गेन करने की ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करो। ये मार्क्स में कुछ नहीं रखा है, एक्सलेंस की पीछे भागो, मार्क्स के पीछे ना भागो, ठीक है ना बेटा। तो this is very you know unfortunate कि बहुत सारे कमेंट्स मिल रहे हैं मुझे कि सर वो ये, no no no, being at least my students को आपकी थिंकिंग ऐसी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो मार्क्स से के पीछे, फिर भी मैं कह रहा हूँ, मार्क्स के पीछे मत भागो यार, कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करो, नॉलेज ज़्यादा से ज़्यादा गेन करो। आगे जाके जब आप यूनिवर्सिटी में एग्जामिनेशन देते हो तो वहाँ जाके आप अपने आप को प्रूव करो। यहाँ पे आपको अगर आपके मार्क्स कम मिलते हैं या ज़्यादा मिलते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है बेटा, लेकिन फ़र्क पड़ता है जब आप कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में उतरते हो, ठीक है। तो I wish you all the best for that, okay. तो डोंट टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। चले बेटा स्टार्ट करते हैं। आज हमारा अपना जो टॉपिक है, कल ही मैंने बताया था, हालांकि कल मैंने क्लास डिलिबरेटली नहीं दिया था बिकॉज़ मुझे पता है कि आपका जो माइंड था वो थोड़ा बहुत डिस्टर्ब था। नॉट ऑल स्टूडेंट्स बट बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे थे जिनका टोटली माइंड डिस्टर्ब था, इसलिए मैंने वीडियो नहीं दिया। तो दैट्स वाई कल मैंने वीडियो नहीं दिया, तो आज अर्ली इन द मॉर्निंग हम आपके साथ हैं, ठीक है। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। एंड आज का टॉपिक पिछले वीडियो में मैंने अनाउंस किया था, functions of university. Functions of university की अगर हम बात करेंगे, मेजर यहाँ पे हम लिखेंगे major Functions of <clears throat> university education, or you can say um, higher education, or you can say higher education, ठीक है। तो हमने एम्स ऑफ एजुकेशन भी पढ़ा कि कौन-कौन से एम्स ऑफ एजुकेशन होने चाहिए एट हायर एजुकेशन, तो वो भी हम लिख सकते हैं फंक्शंस में। लेकिन अगर वहाँ पे और फंक्शंस लिखेंगे, कोठ-, वो फॉर एग्जांपल कल हमने कोठारी कमीशन में, कोठारी कमीशन के एम्स आपको बताए, इससे पहले हमने राधा कृष्ण कमीशन के एम्स आपको बताए, लेकिन ओवरऑल जनरल में हम कैसे लिखेंगे फंक्शंस, तो वही हम आज बात करेंगे। They are inter related my dear, they are inter related. Aims of education और you can say functions of education, ये सेम है, ठीक। तो नंबर वन पे आते हैं, जल्दी जल्दी से हम आपको बताएंगे, उतना ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। नंबर वन, और देखो, देखो बेटा, हम आहिस्ता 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 सारा सिलेबस कवर करेंगे, तो आपको ऐसा नहीं, अभी आपका मतलब जून मंथ है, आगे आगे फॉर एग्जांपल अगर मैं ज़्यादा पढ़ाऊँगा तो आपको ज़्यादा, आपको और भी सब्जेक्ट्स भी पढ़ने हैं, तो हम थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे, तो ऐसा करते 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 आपका पूरा अच्छे से सिलेबस कवर होगा। जिस तरह मैंने, अ, थर्ड सेमेस्टर का सिलेबस कवर किया, ठीक है, तो कल आपने देखा ही होगा कि उनका पेपर कितना अच्छा आया था। तो जो भी हमने पढ़ा था अल्हम्दुलिल्लाह वो सब आया था, कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं था जो हमने नहीं पढ़ा था। तो हंड्रेड परसेंट पेपर वही था जो हमने आपको पढ़ाया था, ठीक है। तो मेहनत जब इंसान करता है ना, तो मेहनत फ्रूटफुल साबित डेफिनेटली होती है, बच्चों के लिए भी और उस्ताद के लिए भी। तो मैं बहुत खुश, खुश हूँ आज कि जो भी हमने पढ़ा तो अच्छे से पढ़ा, तो सब स्टूडेंट्स अल्हम्दुलिल्लाह, जिन, जिन लोगों ने मतलब मेरा कंटेंट देखा, जिन बच्चों ने देखा, तो वो सारे खुश थे अल्हम्दुलिल्लाह। तो चलते बेटा आज इसी तरह, इसी तरह हम भी आप लोगों के लिए 5th semester की मैं बात कर रहा हूँ, जिस तरह हमने फोर्थ सेमेस्टर पढ़ा तो इसी तरह हम यहाँ पे भी पढ़ेंगे, आहिस्ता आहिस्ता पढ़ेंगे, सिंपल सिंपल कॉन्सेप्ट्स पढ़ेंगे, लंबा टॉपिक, अम, पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कि एक घंटे का क्लास या आधे घंटे का क्लास है, दस दस मिनट या पंद्रह पंद्रह मिनट हम आपको मतलब ऐसे ऐसा ऐसा करते करते मैं सारा सिलेबस आपको कवर करूँगा। तो इसको वॉच करने के लिए आप ये दिन में दस बार भी देख सकते हो और ये सारा आपको रिवाइज होगा। अगर मैं एक लंबा टॉपिक आपको देता हूँ तो फिर आपको उतना ज़्यादा याद नहीं रहता है, तो इससे आप अच्छी तरह से मतलब सारी चीज़ों को याद रख सकते हो। तो that's why मैं थोड़ा थोड़ा पढ़ा रहा हूँ, थोड़ा थोड़ा पढ़ा रहा हूँ और आहिस्ता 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 सब कवर हो जाएगा। तो एट ए टाइम मैं आपको ज़्यादा नहीं पढ़ा सकता हूँ, इसलिए stay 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 with your Shahid sir and you see how you are going to enjoy your whole, uh, education in this, um, uh, paper.
ठीक है। And after that the, the, the second thing that I want to say कि आज इंशाल्लाह, अ, मैं और एक, अ, सब्जेक्ट, मतलब सब्जेक्ट पे मतलब वीडियोस अपलोड करूँगा, एंड that psychology. तो साइकोलॉजी में पहले हम स्टार्ट करेंगे ऑर्गेनाइजेशन साइकोलॉजी, एंड उसके बाद हम लाइफ स्पैन डेवलपमेंट पे आते हैं। लाइफ स्पैन भी एक, अ, बहुत सारे मतलब बच्चों ने कहा कि सर हमारा लाइफ स्पैन है, एंड, um, बहुत सारे बच्चे कहते हैं हमारे ऑर्गेनाइजेशन साइकोलॉजी है, तो दोनों इंशाल्लाह कवर करेंगे। फिर उसके बाद रहता है गाइडेंस एंड काउंसलिंग, है ना। गाइडेंस एंड काउंसलिंग है, म, ये कोर, सॉरी स्किल पेपर है शायद, तो उसमें दो ही यूनिट्स हैं, इसमें कुल बिल पाँच या छः लेक्चर्स में वो कवर हो जाएगा, तो उसका अब बिल्कुल भी टेंशन ना लें। तो आपको जो फोकस अभी करना है ना वो कोर पेपर है एजुकेशन, इसमें बहुत सारा सिलेबस है, इस पे ज़्यादा फोकस करेंगे। तो जो बाकी है skill paper, I am here with you, so don't be panic, okay. चलते हैं बेटा, जब, अ, बहुत हो गया तो चलते स्टार्ट करते हैं major functions of the university. जल्दी जल्दी से हम इसको कंप्लीट करेंगे, आपको यूँ ऐसे समझ आएगा। नंबर फर्स्ट पे आते हैं इकोनॉमिक फंक्शन। तो सबसे पहले जो, अ, UNIVERSITY EDUCATION है, अ, इसकी, अ, पहली फंक्शन है इकोनॉमिक फंक्शन। इकोनॉमिक फंक्शन अगर आपको बेटा याद होगा जो कोठारी कमीशन है, कोठारी कमीशन कहता है increasing productivity, but that was in secondary education aim. But यहाँ पे अगर आपको याद होगा कोठारी कमीशन ने कहा था, अ, UNIVERSITY EDUCATION जो है वो प्रिपेयर करती है एक्सलेंट मैन एंड वुमन, ठीक है। तो हमें बच्चों को जो यूनिवर्सिटी लेवल में है हमें उनको इकोनॉमिकली साउंड बनाना है। तो वी मस्ट गिव देम, या, uh, university has to prepare the individual for the modern industries, for the modern industrial world. तो आज का जो अगर हम बात करेंगे आज की सोसाइटी की, तो it is industrial society, it is technological society. तो मेन फोकस जो यूनिवर्सिटी का होना चाहिए कि हम किस तरह बच्चों को, अ, मतलब इस इंडस्ट्रियल, अ, एनवायरनमेंट में फिट कर सके, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें देखो, म-, पुराने ज़माने में क्या था, उतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजीज़ नहीं थे, उतने ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ नहीं थे। आज आप देख सकते हो तो इंडस्ट्रियल सेक्टर कितना बढ़ रहा है, टेक्नोलॉजी का सेक्टर कितना बढ़ रहा है। तो यूनिवर्सिटी का काम क्या है, we have to prepare the man for that, we have to prepare the women for that, so that they can fit into the industry, and when they are fit in the industry so there will be the economic growth. समझ आ गया? तो we can increase the productivity, we can increase the national income of our country, right? तो that is, that is the, that is the economic function my dear, economic function. तो मेजर फंक्शन ऑफ यूनिवर्सिटी में क्या है, सबसे पहले क्या है, it is economic function. University को क्या करना है, university has to prepare the excellent man and women so that they can fit in what world, economic world और इंडस्ट्रियल वर्ल्ड और technological world, right? So this is one function.
नंबर सेकंड फंक्शन पे आते हैं टीचिंग फंक्शन। तो टीचिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अगर हम देखेंगे रेजिडेंशियल यूनिवर्सिटीज़ और एफिलेटेड यूनिवर्सिटीज़, उनका जहाँ पे आप पढ़ते हो, अभी कॉलेजेस में आप पढ़ते हो या अभी आ, उसके इसके बाद आप यूनिवर्सिटीज़ में इंशाल्लाह जाओगे, तो वहाँ पे जो मेन फंक्शन होती है यूनिवर्सिटी की वो टीचिंग है। तो टीचिंग में आपको पता ही है कि हमारे कॉलेजेस में या हमारी यूनिवर्सिटीज़ में there are lecturers, there are professors, there are readers, there are associate professors, professors. तो उनका काम क्या है? उनका काम है टीचिंग। तो teaching is one of the important economic function तो है ही, ठीक है। मेन जब आप जब आप यूनिवर्सिटी जाते हो तो सबसे पहले आपको इकोनॉमिक फंक्शन के बारे में तो नहीं पूछा जाता है, वहाँ पे आपको प्रिपेयर नहीं किया जाता है, डायरेक्टली आपको इंडस्ट्रियल वर्ल्ड में नहीं लिया जाता है, तो आपको पहले सिखाया जाता है। तो that is it's it's a teaching function my dear. Teaching is very important, teaching function at university, teaching function. I hope बेटा आप ये आराम से लिख सकते हो। तो टीचिंग फंक्शन में चाहे आप रेजिडेंशियल यूनिवर्सिटी की बात करें, एफिलिएटेड यूनिवर्सिटीज़ की बात करते हो या कॉलेजेस की बात करते हो, तो वहाँ पे मेन फोकस किन पे होता है? वहाँ पे टीचिंग फंक्शन, मतलब lecturer teaches the students, professors teach the students. तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एकेडमिक्स, एकेडमिक फंक्शन इसको कहते हैं, जो आपका कोर्स है, जो आपका सिलेबस है। राइट now for example मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ये आपका कोर पेपर है। इसी तरह जो कॉलेज में आपका टीचर होगा तो वो आपको पढ़ा रहा है। तो this is the this the this function, this is function. What function? This is teaching function. तो टीचिंग फंक्शन में क्या होता है? There are two ends, one is the teacher and another is student. ये मुझे यहाँ पे नहीं बताना है, मुझे यहाँ पे ये नहीं बताना कि टीचिंग का मतलब क्या है, लेकिन, लेकिन आपको ये बताना है कि मेजर फंक्शन में क्या भी आएगा, टीचिंग फंक्शन भी आएगा कि टीचर जो है वो स्टूडेंट को पढ़ा रहा है, जो उसके सिलेबस में कोर्स प्रिस्क्राइब्ड है रखा है यूनिवर्सिटी में, तो वो उसको क्या कर रहा है, डिलीवर कर रहा है to the students. Okay, number third point पे आते हैं, वो that's this is very simple my dear, course designing. Yes my dear, course designing is nothing but it is the curriculum construction. तो करिकुलम कंस्ट्रक्शन को किस तरह UNIVERSITY का काम है कि design the curriculum as per the demands of the society, as per the demands of the, क्योंकि ऑलरेडी मैंने आपको कहा कि curriculum construction must be related with the society. हम ऐसा करिकुलम प्रिपेयर करेंगे फिर बाद में बच्चे को फ़ायदा नहीं होगा जब वो कम्युनिटी में आएगा। UNIVERSITY को, UNIVERSITY EDUCATION को कंप्लीट करने के बाद UNIVERSITY को ऐसा कोर्स बनाना है तो जो कल जाके ना बच्चा अपनी सोसाइटी में एडजस्ट हो सके, ठीक है। तो course designing is one of the important you know function of UNIVERSITY. Course designing, course designing. देखो आपको दो मार्क के क्वेश्चन आते हैं, चार मार्क के क्वेश्चन आते हैं और लॉन्ग आंसर क्वेश्चन आता है। वहाँ पे अगर आपको पूछा जाएगा write three four functions of the UNIVERSITY, तो you can easily write simple simple economic function, teaching function, course designing, और you can say curriculum construction.
Curriculum construction, right. And number four जो है, नंबर फोर जो है बेटा, दैट इज, हाँ कल ही आपका पेपर आया था, wait wait, now the fourth important function of the university is evaluation function. Evaluation, अभी देखिए एग्जामिनेशन पैटर्न जो है वो चेंज हुआ। इससे पहले आपका एमसीक्यू ऑड इवन सेमेस्टर्स था, ऑड में डिस्क्रिप्टिव था, इवन में एमसीक्यू बेस्ड था। तो UNIVERSITY DESIGNS मतलब वो essay type, objective type, descriptive, viva etcetera है ना, इंटरनल एग्जामिनेशन, एक्सटर्नल एग्जामिनेशन, ये सारी चीज़ें किस में आएंगे बेटा, ये इवैल्यूएशन फंक्शन में आएंगे। ये evaluation, paper setup, paper university paper set करती है, चाहे एसे टाइप, जब हम प्रॉब्लम्स पढ़ेंगे ना तो इवैल्यूएशन को लेकर प्रॉब्लम है, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूजन, बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन है कि सर मैंने पेपर अच्छा किया था, आंसर की भी अच्छी थी, लेकिन मेरा जो स्कोर है वो कम आया। सर इंग्लिश में मैंने मतलब कम ही के मुझे डाउट था, लेकिन उसमें मुझे बहुत अच्छे मार्क्स थे। तो इवैल्यूएशन, ये हम आगे बात करेंगे कि there are problems my dear, there are problems. Evaluation को लेकर प्रॉब्लम है, एग्जामिनेशन को लेकर प्रॉब्लम है, एडमिशन को लेकर प्रॉब्लम है, ये सारी बातें डिस्कस करेंगे जब हम प्रॉब्लम्स ऑफ हायर एजुकेशन पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमें फंक्शन पढ़ने हैं। फंक्शन में आप ये लिख सकते हैं कि अभी, अ, कोर्स डिज़ाइन में मतलब, अ, university, university has to prepare the course for the students, right. And वो कोर्स आपको डिज़ाइन करना है, UNIVERSITY DESIGN करने हैं जो as per the demands of the teacher, as per the demands of the student and as per the interest of the society जो है, ठीक है। कल जाके जब ये बंदा, जब ये बच्चा, अ, अपनी, अ, हायर एजुकेशन कंप्लीट करता है, तो जब वो अपनी सोसाइटी में आता है तो सोसाइटी में इसको एडजस्टमेंट होनी चाहिए। ऐसा नहीं, अ, आपने ऐसा कोर्स पढ़ा तो फिर सोसाइटी में या कम्युनिटी में उसकी वहाँ पे कोई जगह ही नहीं है, तो what is the fun of that course, right. तो हमें ऐसे कोर्स डेवलप करने हैं जिससे मैक्सिमम बच्चों को फ़ायदा मिले। तो दैट्स सिंपल। तो this is, uh, course designing और curriculum construction, right. Another is evaluation function. ये भी मैंने कहा कि इट इवैल्यूएट्स एग्जामिनेशन को लेकर, internal examination, external examination, uh, puts the question in the form of essay types, multiple choice, right. तो this is what we called as evaluation function. Number five, number five, the most important function, that is research function. Research, right, research. University education is based on the research. तो नई नई चीज़ें मतलब लाना। रिसर्च का मतलब क्या है? To search what has already be searched. तो नई नई चीज़ों को इन्वेंट करना हमारे जो UNIVERSITY EDUCATION में। देखो अगर हम बात करेंगे आज से 10 साल पहले या 20 साल पहले, what was the system in the education at universities, nowadays what is that, there is innovative things. इससे पहले इसे सौ साल की अगर हम, सौ साल पहले की अगर हम बात करेंगे या बीस साल या तीस साल की अगर हम पहले की बात करेंगे, उस वक्त का सिस्टम और आज का सिस्टम कितना फ़र्क है, बहुत ज़्यादा फ़र्क है। किसकी वजह से? नई नई चीज़ें इनकलकेट हुए हैं, इंट्रोड्यूस हुए हैं हमारे एजुकेशन सिस्टम में। किसकी वजह से बेटा? रिसर्च की वजह से। तो research is one of the important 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 teaching, research and उसके बाद और एक है that is extension. तो ये तीन चीज़ें ना बेटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जब हम बात करते हैं किसकी, FUNCTIONS OF UNIVERSITY EDUCATION की। And number second is research function, research function, right my dear. हाँ, तो रिसर्च फंक्शन में नई नई नॉलेजेस आते हैं, इनको एडअप करना है। ये किसकी नई नॉलेज कैसे आएगी, इंफॉर्मेशन कैसे आएगी, जब नई नई चीज़ों को सीखेंगे और उनको हम इंट्रोड्यूस करेंगे यूनिवर्सिटीज़ में, तो that is research function. Another, another sixth one is extension, extension function. Extension function में बेटा another important function of university जो है, इज़ जो वेराइटी ऑफ प्रोग्राम। हम बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स, डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स को ऑर्गेनाइज करते हैं यूनिवर्सिटीज़ में, लाइक, um, बहुत सारे, मतलब, uh, अगर आप एजुकेशन के स्टूडेंट हो तो आपको खाली एजुकेशन के बारे में नहीं देना है। एक्सटेंशन लेक्चर्स का मतलब है आपको किसी और फील्ड के बारे में भी सिखाया जाएगा, लाइक कंप्यूटर एप्लीकेशन का, आप कंप्यूटर को कैसे यूज़ करोगे। कंप्यूटर को सीखना ये हर किसी को ज़रूरी है आजकल के दौर में, ठीक है। तो extension lecture should be provided. Are you getting my point? आज आप देखिए जब आप यूनिवर्सिटी में जाते हो तो आपको बहुत सारे कोर्सेज को मतलब ऑप्ट करना पड़ता है। आपको कंप्यूटर में भी ऐसा कोर्स या उर्दू में भी आपको लेना है या बहुत सारे ऐसे चीज़ें। तो एक्सटेंशन का मतलब क्या है, यहाँ पे फोकस आपको खाली अपने ही प्रोग्राम पे नहीं करना है, हमें मल्टीपल प्रोग्राम्स मतलब, अ, वहाँ पे सीखने को मिलते हैं, like engineering, like agriculture, like technology etcetera. तो this is what we called as extension function, right. तो ये पाँच छः पॉइंट्स मैंने आपको बताए। एंड लास्ट में, uh, there is function national development function, national development function. तो with the help of, with the help of teaching, with the help of research and with the help of extension there is national development. तो ये जाकिर हुसैन कहता है कि according to Zakir Hussain, the university, the, with the help of teaching, with the help of research and with the help of extension, we can bring the national development.
तो विद द हेल्प ऑफ क्या क्या मैं रिपीट करता हूं, टीचिंग से, रिसर्च से एंड एक्सटेंशन से there is national development of education. At what level? University level. So this is also one of the important function of university education, national development. Yeah. So these are my dear beautiful and important functions of university education. मुझे उम्मीद है कि आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा, ठीक है। If really my dear, then like my video and share my video as much as possible. And अभी तक अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो and plus hit the bell icon so that you can get my latest lectures. Thank you, may Allah bless you and keep always learning. और हाँ, टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है, just stay with your Shahid sir. Thank you.